हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं Priyanka और आज की इस वीडियो लेक्चर सीरीज़ में हम कवर करने जा रहे हैं सिक्सटीन फेब की Sujas e bulletin. आइए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट जो यहाँ पर न्यूज़ दी गई है वो है विकसित भारत विकसित Rajasthan कार्यक्रम के संदर्भ में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं, उन्होंने वर्चुअल रूप से इस कार्यक्रम में भाग लिया और सत्रह हज़ार करोड़ रुपए से अधिक की जो भी विकास परियोजनाएं हैं इनका लोकार्पण व शिलान्यास किया है। इनमें से कुछ मेजर प्रोजेक्ट हम देखते हैं। यहाँ पर जो बताया गया है फर्स्ट है भगत की कोठी जोधपुर। यहाँ पर वंदे भारत स्लीपर ट्रेन है, इनके रखरखाव की सुविधा ओपन की जा रही है। वहीं खातीपुरा में वंदे भारत और एलएचबी आदि सभी प्रकार के जो भी रैंक हैं इनको रखरखाव किया जाएगा। खातीपुरा रेलवे स्टेशन में टर्मिनल सुविधा और सैटेलाइट स्टेशन के रूप में भी इसका डेवलपमेंट है वो किया जा रहा है। इसी के साथ हनुमानगढ़ में ट्रेनों के रखरखाव के लिए कोच केयर कॉम्प्लेक्स का निर्माण किया जाएगा। वहीं बांदीकुई से आगरा फोर्ट में रेलवे लाइन है, इसका दोहरीकरण किया जा रहा है। नेक्स्ट जो बताए गए हैं वो दो सोलर प्रोजेक्ट हैं। एक तो है बीकानेर के बारसिंगसर में 300 मेगावाट की सोलर ऊर्जा परियोजना जिसकी लागत 1400 करोड़ रुपए बताई जा रही है। वहीं बीकानेर में विकसित 300 मेगावाट के एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड जिसे नोखरा सोलर पीवी प्रोजेक्ट है, इसकी लागत सत्ताईस सौ करोड़ रुपए बताई गई है। तो इनका डेवलपमेंट किया जाएगा। हमारे लिए एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि नोखरा प्रोजेक्ट है वो कौन सी एनर्जी से रिलेटेड है और कहाँ पर लोकेटेड है। तो नोखरा है वो बीकानेर में स्थित है और सोलर पीवी प्रोजेक्ट है। वहीं बारसिंगसर से रिलेटेड भी यही क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ये कौन सी एनर्जी से रिलेटेड है, ये भी सोलर एनर्जी से रिलेटेड है और ये भी बीकानेर में स्थित है। इसी कार्यक्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं, उन्होंने संबोधन करते हुए बताया कि देश के विकास के लिए आधारभूत अवसंरचना का विकास होना अत्यधिक जरूरी है। इसीलिए केंद्र की सरकार द्वारा इस बार के बजट में आधारभूत अवसंरचना के क्षेत्र में 11 लाख करोड़ रुपए का प्रावधान रखा है। केंद्र सरकार द्वारा 11 लाख करोड़ रुपए का प्रावधान है वो इस बार के बजट में आधारभूत अवसंरचना के क्षेत्र में बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर जो प्रोवाइड करवाने के लिए रखा है। इससे Rajasthan में भी सीमेंट, पत्थर और सिरेमिक इंडस्ट्री है इनको बढ़ावा मिलेगा। केंद्र की सरकार द्वारा बिजली के संकट से पाने निजात पाने के लिए अपनी पॉलिसी है उसमें भी चेंज किया है और सौर ऊर्जा जैसे जो नवीकरणीय ऊर्जा संसाधन है इनके विकास पर ध्यान है वो दिया जा रहा है। इसी को ध्यान में रखते हुए केंद्र सरकार द्वारा पीएम सूर्य घर योजना है इसकी शुरुआत की गई है। पीएम सूर्य घर योजना, इसका मीनिंग होता है कि फ्री बिजली योजना। केंद्र की सरकार द्वारा प्रति माह है 300 यूनिट तक मुफ्त बिजली है वो प्रोवाइड करवाई जाएगी। स्टार्टिंग में इस योजना के तहत एक करोड़ परिवार हैं उनका चयन किया जाएगा। इन एक करोड़ परिवारों को जोड़ा जाएगा और उनको प्रति माह 300 यूनिट तक फ्री बिजली है वो प्रोवाइड करवाई जाएगी। केंद्र की सरकार है वो सोलर एनर्जी से रिलेटेड अगर कोई लोन लेता है तो उनको बैंक के माध्यम से कम इंटरेस्ट रेट पर लोन है वो भी प्रोवाइड करवाया जाएगा।
केंद्र सरकार घरों में सोलर पैनल लगाने के लिए बैंकों से कम ब्याज दरों पर आवेदकों को ऋण है वो उपलब्ध करवाएगी। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बताया कि राज्य की सरकार द्वारा भी पाँच लाख घरों में सोलर पैनल लगाने की योजना बनाई है, जिससे कि राज्य सौर ऊर्जा क्षेत्र में आत्मनिर्भर बन सकेगा। केंद्र की सरकार का मानना है कि देश में केवल चार वर्ग हैं, युवा, किसान, महिला और गरीब। इन वर्गों के सशक्तिकरण के लिए डबल इंजन की जो सरकार है वो मिशन मोड पर काम है वो कर रही है। तो ये हमने देखा विकसित भारत विकसित राजस्थान कार्यक्रम के संदर्भ में। नेक्स्ट जो न्यूज़ है वो है विश्व बैंक मिशन से रिलेटेड। विश्व बैंक मिशन है वो 28 फरवरी से 8 मार्च तक प्रदेश के दौरे पर रहेगा और इस दौरान Rajasthan स्टेट हाईवे अथॉरिटी के माध्यम से एक हज़ार किलोमीटर के स्टेट हाईवे प्रोजेक्ट हैं, इनका डेवलपमेंट किया जा रहा है, जिनकी अनुमानित कॉस्ट है वो दो हज़ार करोड़ रुपए बताई गई है। और ये प्रोजेक्ट है वो आगामी तीन वर्षों में पूर्ण किए जाने प्रस्तावित है। आगामी तीन वर्षों में ये कार्य है वो पूरा किया जाना प्रस्तावित है। तो हमारे लिए जो एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन बन सकता है वो है विश्व बैंक मिशन ये कब से कब तक राजस्थान के में दौरे पर रहा था? तो ये 28 फरवरी से 8 मार्च तक राजस्थान के दौरे पर रहा था। और इस दौरान राजस्थान में state highway project, state highway authority है उसके माध्यम से 1000 किलोमीटर के स्टेट हाईवे हैं इनका डेवलपमेंट किया गया है, जिनकी किया जा रहा है, जिनके जो आगामी तीन वर्षों में पूर्ण किए जाने प्रस्तावित है। नेक्स्ट जो यहाँ पर न्यूज़ बताई गई है वो है पीएम जनमन योजना के संदर्भ में। पीएम जनमन योजना ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, स्कीम है, जिसकी स्टार्टिंग है वो केंद्र सरकार द्वारा 15 नवंबर 2023 को की गई थी। पीएम जनमन योजना विशेष रूप से ये उन पीवीटीजी पीवीटीजी ग्रुप है उसको टारगेट करती है। पीवीटीजी ग्रुप है उसको बेनिफिट प्रोवाइड करवाने के लिए केंद्र सरकार द्वारा स्टार्टिंग स्टार्ट है वो की गई थी। पिछड़े विशेष रूप से कमज़ोर जनजातीय समूह है, जिसे हम जानते हैं पीवीटीजी टीजी ग्रुप पिछड़े विशेष रूप से कमज़ोर जनजातीय समूह है जो विभिन्न मंत्रालय या विभाग की योजनाओं से छूट गए थे, उनको इस योजना में लाभार्थी, उनका इस योजना में चयन किया गया लाभार्थी के रूप में। और इसी संदर्भ में यहाँ पर जो न्यूज़ दी गई है कि राजस्थान के जो बारह जिले हैं, राजस्थान में बारह जिले में वन क्षेत्र प्रभावित बाईस प्रकरण हैं, उनकी समीक्षा इस कार्यक्रम के तहत की गई, इस योजना के तहत। इसमें क्या किया जाएगा, जो बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट हैं उनका डेवलपमेंट किया जाएगा, जैसे शिक्षा, चिकित्सा, घर, जो भी स्वच्छ जल एटसेट्रा जो भी प्रोजेक्ट हैं इनका डेवलपमेंट है वो किया जाएगा। तो ये थी भी प्रधानमंत्री जनमन योजना के संदर्भ में, जिसमें बारह जिले के जो वन क्षेत्र प्रभावित क्षेत्र, वन क्षेत्र हैं प्रभावित बाईस प्रकरण, इनकी समीक्षा हाल ही में की गई है। नेक्स्ट जो यहाँ पर बताया गया है वो है श्री अन्नपूर्णा रसोई योजना के संदर्भ में।
इसके संदर्भ में हमने पहले भी देखा है श्री अन्नपूर्णा रसोई योजना, जो पहले गहलोत सरकार द्वारा इंदिरा रसोई योजना के रूप में इसकी स्टार्टिंग की गई थी, इसी का नाम चेंज करके श्री अन्नपूर्णा रसोई योजना किया गया है। तो इसके संदर्भ में हम थोड़ी सी डिटेल जानकारी देख लेते हैं। इंदिरा रसोई योजना के रूप में इसकी स्टार्टिंग है वो 20 अगस्त 2020 को की गई थी। 20 अगस्त 2020 को इंदिरा रसोई योजना के रूप में शहरी क्षेत्रों में इस इस योजना की स्टार्टिंग की गई थी और इसकी जो नोडल एजेंसी बनाई गई थी वो है थी स्वायत्त शासन विभाग। कालांतर में 10 सितंबर 2023 को इसको ग्रामीण क्षेत्रों में भी स्टार्ट कर दिया गया था। 10 सितंबर 2023 को इसको ग्रामीण क्षेत्रों में स्टार्ट कर दिया गया था और इसकी जो नोडल एजेंसी थी वो राजीविका थी। और हाल ही में इसका नाम है वो 5 जनवरी 2024 को इसका नाम चेंज करते हुए बीजेपी सरकार द्वारा इसका नाम चेंज करके श्री अन्नपूर्णा रसोई कर दिया है। और इसमें जो चेंज किया गया है वह है कि भोजन की जो सामग्री की मात्रा है वो भी बढ़ाकर 650 600 ग्राम कर दी। पहले इसमें भोजन सामग्री की मात्रा हुआ करती थी 450 ग्राम, जिसे बढ़ाकर 600 ग्राम कर दिया गया है। वहीं राजकीय अनुदान है वो भी सत्रह रुपये से बढ़ाकर कितना कर दिया है, बाईस रुपये कर दिया है। राजकीय अनुदान भी प्रति थाली बाईस रुपये कर दिया गया है। जब स्टार्टिंग में इस योजना की स्टार्टिंग की गई थी तब इसमें राजकीय अनुदान रखा गया था बारह रुपये और आठ रुपये लाभार्थी द्वारा दिए जा रहे थे। इस प्रकार टोटल कॉस्ट आ रही थी बीस रुपये। कालांतर में इसकी राजकीय अनुदान की राशि बढ़ाकर सत्रह रुपये कर दिया और जो लाभार्थी द्वारा दिए जा रहे थे वो आठ रुपये थे और कॉस्ट हो गई थी इसकी प्रति थाली पच्चीस रुपये। वर्तमान में इसका एक जो राजकीय अनुदान है उसको बढ़ाकर बाईस रुपये कर दिया गया है और जो लाभार्थी द्वारा अब भी आठ रुपये में समान स्वादिष्ट और भोजन प्राप्त किया जा रहा है और इसकी टोटल प्रति कॉस्ट है, थाली की कॉस्ट आ गई है तीस रुपये। तो ये हमने देखा श्री अन्नपूर्णा रसोई योजना, जिसमें भोजन सामग्री की, भोजन की मात्रा और गुणवत्ता दोनों को पहले से बेहतर बनाने की ओर प्रयास है वो किया गया है। अब इसमें हर थाली में सौ ग्राम खिचड़ी और मिलेट है, मिलेट्स हैं वो भी प्रोवाइड करवाए जाएँगे। तो आज की वीडियो लेक्चर सीरीज़ में ये थी कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए bye, thank you. And video अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.